नमस्कार बच्चों आज की हमारी computer class में हम functions की जो अलगलग categories देखते आ रहे थे अपनी पिछली कक्षाओं में तो आज हमें functions पर ही focus करना है functions जैसे की जो string यानि की text category की functions हैं और date category जो है उसके अंदर कौन से functions हैं वो अभी हमें जानना है तो आज हम जो और दूसरे string date functions हैं या इसके अलावा और जो दूसरे functions हैं जो हमारे काम में आ सकते हैं उनको आज हम जानेंगे तो जैसे हमने एक function देखा था string functions क्या होते हैं string functions की बात करते हैं string बोलें ये जो category है functions की तो अगर हम इसकी बात करें तो इसमें इस तरह के functions हैं जो की आपकी जो भी आप इसमें data एंटर करते हैं उस पर आप apply कर सकते हैं अब यहां पर Excel में जो हम worksheet बना रहे हैं तो worksheet में main यही है कि हम data इसमें enter करते हैं और दूसरे column में लिखे हुए है surnames तो हमने करके भी देखा था कि हमने नाम और surname दोनों को हमें join करके एक बनाना है हाना एक column है जिसमें नाम लिखे हुए है दूसरा column है जिसमें की surname लिखे हुए है लेकिन हमें दोनों को अलग-अलग column में नाम, space और surname चाहिए ठीक है यानि की यहां पर आपकी कोई string है यहां पर कोई आपकी string है लेकिन हमें इनको क्या करना है जोड़ना है ठीक है और यह जोड़ना कैसा है कि हम कोई plus maths वाला नहीं कर रहे हैं कि उसके अंदर add कर दिया आप strings को join कर सको तो इस operation को बोलते हैं concat ठीक है या concatenate ठीक है यानि की strings को जोड़ना इसी तरह से हमें और दूसरे काम भी करने पड़ते हैं कई बार हमें string की length या हम बोलें size का पता लगाना होता है ठीक है एक function है string का ही sub-str या हम इसको बोलते हैं sub-string function तो sub-string function क्या होता है कई बार ऐसा होता है जैसे की एक example लेकि इस चीज़ को समझें जैसे की हमने कहा कि यहां पर हमारे पास है और यहां पर है हमारे पास surname ठीक है तो इनको अगर हम combine कर रहे हैं जोड रहे हैं हाना तो यह तो क्या हो गया यह हो गया concatenate operation लेकिन अगर कुछ ऐसा है कि मेरे पास एक लंबी string है और उसमें से मुझे तोड के यह string चाहिए या तोडना है इस string को और मुझे यह वाला part चाहिए ठीक है तो सब string मतलब आप string के एक particular मतलब के पांचवे character से लेकर आखरी तक या पांचवे से लेकर स्वात्वे character तक जो भी कुछ लिखा है वो मुझे उसमें से चाहिए तो यह सब string function यही करता है कि आपको कुछ जो आपने इसको string दी उसमें से आपको कौन सा character से लेकर कहां तक आपको string निकालनी है ठीक है characters निकालके आपको return करेगा length function आपको length यानि कि कितने characters की एक जो text हम बोल रहे हैं string या text तो string और text में क्या होते हैं string या text का मतलब होता है कि alpha numeric आपका data होगा यानि a से लेकर z तक और 0 से लेकर 9 तक हाना a to z या capital a to z या 0 to 9 तो ये चीज होती है string या text अब इसमें कुछ और special characters भी हो सकते हैं like comma है dollar sign है हना percentage का sign है underscore है और space भी हो सकती है या फिर underscore है ऐसे अलग-अलग special characters भी हो सकते हैं string या text के अंदर तो कभी हमें कोई particular character को हटाना है या दो strings को जोड़ना है ठीक है या हमें पता लगानी है कि string जो है वो कितनी लंबी है कितनी लंबी है मतलब कितने character से मिलकर बनी है तो ये सब चीजों के लिए हमारे पास अलग-अलग functions है ठीक है इन functions को हम काम में ले सकते हैं और इसको practically हम लेकर देखते हैं यहापे कि कौन-कौन से functions है और किस तरह से हम उनको काम में ले सकते हैं हम यहाँ पर अपनी पुरानी फाइल ओपन कर लेते हैं ठीक है आप हम यहाँ पर यह देखते हैं यह formulas जो लिखा हुआ है तो यहाँ पर हमारे पास आ रहे हैं यह text function ठीक है तो इस पर हम click करेंगे तो हमें list मिल जाएगी text functions की यह देखिए यह scroll करा हमने देखिए कितने सारे functions आ रहे हैं तो हर एक function के बारे में जब भी आप किसी function पर जाएंगे उसके बारे में आपको एक short message मिल जाएगा जैसे यह function है care क्या करता है यह it returns the character specified by the code number from the character set for your computer यानि कि कोई भी जो character है उसका क्या code है हमारे computer में वो return करता है जैसे आप क्लिक करेंगे ठीक है अब आप यहाँ पर उसको कोई नमबर दे रहे हैं तो वो नमबर के corresponding जैसे मैंने लिखा 45 या मैंने लिखा 46 तो अलग लग यहाँ पर जब आप result में देखेंगे तो आपको नमबर पता चलेगा उस नमबर के corresponding कौन सा करेक्टर आता है ठीक है यह देखी ओके करा हमने और यहाँ पर हमें यह रिटर्न करा इसने यह देखी यह एक सिंबल तो इस तरह से यह जो कैर फंक्शन है यह आपको रिटर्न करेगा आप नमबर एंटर करेंगे उसके corresponding कौन सा करेक्टर है वो यह रिटर्न करता है इसी तरह से clean क्या करेगा आप जो भी इसको text देंगे उसमें से remove कर देगा non-printable characters ठीक है जो non-printable characters है उनको text में से remove कर देगा concatenate concatenate हमने use किया concatenate function क्या करता है दो string दो या ज़्यादा strings को concatenate करने का काम करता है एक बार और मैं इसको आपको use करके दिखा देती हूँ थोड़ा सा यहाँ पर हम font size बढ़ा लेते हैं ठीक है तो यहाँ पर जैसे मैंने लिखा tree यहाँ पर मेरा लिखा हुआ है या simple हम नाम लिखकर इसको समझते हैं जैसे यहाँ पर मैंने लिखा अनीता और यहाँ पर लिखा हुआ है शर्मा ठीक है यह देखिए ठीक है और let's say अगर यहाँ पर भी और हमारे पास data है तो हम उस पर भी यह चीज अपलाई कर सकते है ठीक है तो थोड़ा सा data यहाँ पर रख लेते हैं ताकि आपको दिखा सके ठीक है तो concatenate function हमने पहले भी काम में लिया था एक बार और लेके देख लेते हैं ठीक है formulas पर गए text पर गए और वहां से हमने चुन लिया concatenate function concatenate function हम से text मांगेगा कि आपको कौन से text तो यह देखी इस पर click करेंगे न तो यह ऐसे चोटा हो जाएगा हमने दे दिया cell B2 हम string भी दे सकते थे हाँ ना खुड type कर देते हम को string double quotes में लिखते हम अगर string लिखते हैं लेकिन हमारा data cell में लिखा हुआ है तो हमने cell का चुनाव कर लिया अब दूसरा तो जैसे दूसरा क्या है दूसरी string क्या है हमारी दूसरी string है space हम चाहते हैं कि नाम आए नाम के बाद space आए तो double quotes में हमने दे दी space जो string है ना वो single quote या double quote में आती है ठीके कोई number नहीं है ये जो हम इसको simple लिख दें 52 ये string है तो string बताने के लिए single quote double quote का इस्तमाल होता है ठीके ये हमारा text 2 हो गया text 3 में हमने इसको ये दे दिया cell का नाम c2 ok किया ये देखे हमें क्या मिल गया ये इस column में हमें concatenate होके मिल गया b2 space c2 और इसको ही अगर मैं नीचे drag कर दू तो देखे बाकी जितना भी list है उसके लिए ये काम हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से ये concatenate कराया जाता है तो concatenate हो गया एक function है dollar dollar क्या करता है it converts a number to text ठीक है ये क्या करता है जो भी आप इसको number देते हैं उसको इस तरह से ये देखे मैंने इसको लिखा था 56 इसने दे दिया dollar 56.00 तो इस तरह का काम में dollar function आप ले सकते हैं exact exact क्या करता है ये check करता है कि क्या दो strings एक जैसी है या नहीं कई बार data को हमें check करना होता है कि क्या data ऐसा है या नहीं है तो exact क्या करता है compare करता है राइट इसके अलावा find find क्या करता है एक text के अंदर दूसरा text खोजने के लिए find ये देखे अब इसको हम cell का reference भी दे सकते हैं या हमको इसको string दे देते हैं जैसे find text तो let's say हमें search करना है कि क्या in या let's say हमें string कर सर्च करनी है कि garden लिखा हुआ है क्या कौन से text में search करना है वो भी दे दिया तो यहां तो मैं खुद type करके data दे रही हूँ अगर किसी cell में लिखा हुआ है तो वो बता देंगे ठीक है यह देखिए यहां पर यह देखिए हमें answer आ रहा है यहां पर 11 11 का क्या अर्थ है हमने इसको दिया find क्या find करना है garden एक string सर्च करनी है garden किसमें tree in a garden एक sentence है उसमें ठीक है और कहा से start करना है पहले character से start करना है और पहले से start करते वे हम आगे भड़े तो इसने एक, दो, तीन, चार, पांथ, छह, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा यह देखिए ग्यारवे नंबर पर यानि कि ग्यारवा character जो है वो शुरुआत करते वे इसको मिला garden तो इसने हमें यह दे दिया कि भई यह जो शब्द आपने खोजा है यह 11th इसकी position है तो यह जो find function है यह क्या करता है यह हमें starting position जो text हम खोज रहे हैं find कर रहे हैं ढूंड रहे हैं उसकी starting position बताता है अगर मिल जाता है तो यानि कि find से हम क्या कर सकते हैं हम किसी string के अंदर दूसरी किसी string को खोजना चाहें कि क्या ऐसा कुछ है तो हम खोज सकते हैं ठीक है जैसे कि मान लीजिए कि मेरे पास कुछ data है अब उसमें से मुझे check करना है कि कहीं पर अनीता नाम की लड़की है क्या ठीक है तो वो मैं कर सकती हूँ तो यह देखिए एक बार और इसको try करते है text में गए find ठीक है find क्या find करना है और इसको आप double quotes में या single quotes में दे तो within text कौन से text के अंदर खोजना है वो text भी आप बता दीजिए ठीक है और starting position भी आपको बतानी है यह start number क्या है start number specifies the character at which to start the search कि उनसे character से आपको searching start करनी है ठीक है जो पहला character है मतलब one ठीक है अगर आप इसको छोड़ देंगे तो by default वो one ले लेगा तो यह चीज आप दे सकते हैं ठीक है और जैसे कि अगर suppose इसी cell में search करना है तो हम ऐसे लिख देंगे ठीक है ओके करेंगे और यह हमें बता देगा कि जो string हम search करना चाते थे वो है या नहीं ठीक है और कौन से जगह पर है वो string की जो चीज हम search कर रहे हैं उसकी position भी दे देगा ठीक है तो यह देखिए सारे text based functions है ठीक है जैसे की एक function है left यह क्या करता है it returns the specified number of character from the start of a text string ठीक है यानि की जैसे आपने left function को एक string दी यहाँ पर हम इसको कुछ टेक्स देंगे और फिर हमें इसको क्या देना है टेक्स तो क्या है टेक्स तो वो string है जिसमें की characters हैं जो कि आप extract करना चाते हो number of characters next parameter क्या है num underscore care और ok किया हमने तो एक character हमने लिखा था तो इसने हमको t return कर दिया जो भी हमने दिया ठीक है इसी तरह से हम इसमें changes करके देखते हमने दिया to enter किया इसने हमें tr दे दिया समझ रहे हैं यह क्या कर रहा है left से आपको कितने characters चाहिए वो आपको return कर देगा जैसे मुझे पता है कि भई पहले 10 characters जो हैं उसमें नाम नाम होगा तो इस तरह से यह देखिए हमने इसको string दी दी tree in a garden तो इसने हमें tree in a दे दिया क्यों क्यों क्योंकि हमने लिखा कि हमें 10 characters चाहिए पहले 10 इस तरह से जैसे मैंने कहा कि केवल मुझे पहले left side से start करते वे 4 characters चाहिए हैं तो हमें मिल गया tree इस तरह से left से अगर हमें कुछ strings कुछ text को retrieve करना है उसके लिए ऐसे एक function है alien it returns के कितने characters हैं आपकी string में alien function लिया हमने और इसको हमने ये नाम दे दिया okay किया ये हमें return करेगा अच्छा इसी में हमने कर दिया इसको यहाँ पर हम करते हैं इसको अगर कोई गलती होती है तो जिस तरह से अभी दिखाई दे रहा था वैसा दिखाई देता है hash value कि आपने कुछ गलती कर दिये हमने same cell में दो दो formulas लिख दिये थे तो text हमने दे दिया इसको text दे दिया और okay किया तो ये हमें length return करेगा यानि कि इस string में कितने characters हैं ये हमें दे रहा है 12 हमने इसको cell दिया था D2 अर्था D2 के अंदर 12 characters है ठीक है तो इस तरह से length निकाल सकते हैं हम और और भी बहुत सारे function है एक function है lower ठीक है lower अगर हमें अपनी string को lower case में convert करना हो जैसे ये देखिए ये लिखा हुआ हो है रवी गुपता okay किया हमने okay किया small में मिल गया lower में ठीक है ये वाली जो string थी उसमें R और G capital थे lower function क्या करेगा जो small ABCD होती है उसमें convert कर देगा आपके text को जो भी आप लिखेंगे उसको small ABCD में दर्श आएगा ऐसे ही upper भी एक function है upper function क्या करेगा यह यहां पर हम use करते है upper function upper function क्या करेगा आप इसको जो भी string देंगे जैसे मैंने इसको Anita Sharma दिया अब Anita Sharma में सब कुछ small में लिखा हुआ है okay किया यह देखिए इसने capital करके दे दिया ठीक है तो lower function क्या करता है कि जो भी हम इसको string देते हैं उसको lower case में convert कर देता है और इसके opposite कौन सा function है upper upper क्या करेगा upper case में convert कर देगा right तो lower case में आपको convert करना है upper case में convert करना है तो यह चीज आप इन functions की मदद से easily कर सकते हैं right तो यह सारे string के functions है string पर किसी भी तरह की चीज़े हमें करानी हो data तो हमने इसमें enter कर दिया लेकिन बार में हमें कुछ convert करना हो तो इन functions की मदद से यह सारी चीज़ें करी जा सकते हैं चलिए बच्चों यहाँ पर हम break लेते हैं break से आने के बाद और दूसरे functions को जानेंगे प्रत्माल कर दो कर दो यह झाल कर दो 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 कि अच्छों ब्रेक ले लिया हमने तो इस्ट्रिंग की फंक्शन्स देख लिए हमने तो ऐसे अलग-लग फंक्शन्स हैं और जब आप अभी प्रैक्टिस करेंगे अभी आपने क्लास में तो पढ़ लिया लेकिन जब प्रैक्टिस करेंगे तब तक हो सकता है आप ये सारा कुछ भूल जाएं तो इसके लिए आपको एक तरीका बताती हूँ कि जब आप जैसे की आप स्ट्रिंग वाले फंक्शन्स देख रहे हैं ठीक है तो जब आप फंक्शन पर जाएंगे तो फंक्शन पर जब आप माउस लेके जाएंगे उस लिस्ट के अंदर तो वहाँ पर उसके बारे में आ रहा होगा सिंपल इंग्लिश में आप उसको पढ़िए एक बर पढ़ेंगे उससे ही आपको जानकरी मिल जाएगी कि ये फंक्शन क्या करता है यही तो फाइदा है विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का कि हमें सब चीज़े दिख भी रही हैं और जब हम उनको चुन रहे हैं या हम उन में लिखा हुआ है कि ये फंक्शन क्या करता है तो फंक्शन हमारी उप योगिता के लिए हैं आज हम इनको थोड़ा सा प्रैक्टिस कर देंगे तो कल कोई भी काम आता है अचानक से हमें नहीं बता कि कौन सा फंक्शन हमारे किस काम आ जाए लेकिन एक बार हमारा ही है हलका सा उस पर जो शब्द है उनसे आपको वर्ट से समझ आ जाएगा कि फंक्शन क्या करता है फिर जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास डायलोग बॉक्स आ जाता है वो डायलोग बॉक्स हमसे inputs मांगता है input मतलब कि हम जिस पर काम करना जैसे string है string के function है concatenate function है तो इसको parameters चाहिए होते हैं कि कौन कौन सी strings को जोड़ना है अब इसमें आप दो या दो से ज़्यादा strings को जोड़ सकते हैं तो जब भी आप उसमें जो text box जैसा नजर आ रहा है जिसमें आप लिखेंगे कुछ उस पर क्लिक करेंगे तो नीची उसमें डायल क्या हो जाएगा कि इसमें हमें क्या input देना है और इनके जो नाम हैं वो कुछ इस तरह कहीं हैं जैसे concatenate का अर्थ होता है जोड़ना हाना तो यानि कि ये strings को जोड़ने के काम में आता है क्योंकि text वाली list के अंदर है इसी तरह से search एक string के अंदर दूसरी string को search करना है तो search function lower यानि कि string को lower case में convert करने के लिए इसरे से upper string को upper case में convert करने के लिए एक function है trim trim trimming word सुना है trim करना छोटा मतलब काट जाट एक तरह से कर देना हाना किसी चीज़ को trim करना मतलब उसकी जो लंबाई है हाना वो छोटी कर दें तो text string की लंबाई क्या कई बार हमारे पास जो data आता है यहां spreadsheet में और यह होता है real में कि हमारे पास data आ गया कि यह data है लेकिन वो data उसमें इतनी सारी spaces होती है बहुत सारी spaces होती है extra extra तो उनको remove करना होता है तो trim function क्या करता है extra spaces को remove करता है तो trim function आप use करेंगे अब जब आपने उसको use किया तो या तो आप अपनी string को type करेंगे तो यह तो practice के लिए आप type कर दीजिए इसमें string string का अब ध्यान रखना है कि string जो है जब हम type कर रहे हैं किसके अंदर dialogue box जो है उसके अंदर तो string या तो single quotes में दें या double quotes में दें ठीक है number की जब हम बात करते हैं number तो हम simply हमारा जो भी है 56, 123 ऐसे लिख देते हैं लेकिन string को ऐसे लिखते हैं single quotes में ठीक है या फिर double quotes में ऐसे हम लिखेंगे string को number तो हम simply लिख सकते हैं तो यह तो इसकी बात भी कि जब हम यह तो सब क्या है constant है constant लेकिन जब हम cell refer करते हैं तो cell का नाम देते हैं B2, D2 या H2 या H3, H5 जो भी cell का नाम है तो अगर आपके cell में data है तो cell को refer करेंगे और अगर आप practice ही कर रहे हैं आपको data भरना है तो आप ऐसे करेंगे हाँ अगर cell में लिख देंगे तो आपको कोई single quote या double quote नहीं लगा ना cell में तो आप simply लिख रहे हैं यह तो इसके लिए है कि जब आप parameters दे रहे हैं dialogue box में function को बता रहे हैं कि वह क्या क्या कौन से data पर काम करना है ठीक है तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है और इस तरह से देना है और functions को use करेंगे हमने जैसे upper, lower, trim, search, alien function, length निकालने के लिए concatenate strings को जोडने के लिए ठीक है और किसी string में से आपको दूसरी string निकालनी है तो उसके भी बहुत सारे यह देखी functions है ना एक बार और हम इसमें जैसे कि हमने function use किया left यानि कि string के left से शुरू करते वे हमें text निकालना है इसी तरह से lower, lower के इसमें convert करने के लिए mid, mid क्या करेगा हम इसको text देंगे, एक starting number बताएंगे और number of characters बताएंगे तो यह हमें क्या करेगा ना, बीच में से mid, mid का मतलब क्या होता है, middle तो जो starting position हम बताएंगे, वहां से लेते वे number of characters जिसे आपने का 5 तो बीच में से string निकालने के लिए है mid ठीक है, ऐसे ही एक string को दूसरी string से replace करने के लिए है replace, यह देखिए, replace, इसको हमने क्या दिया, old text तो जैसे कि हमने यह शर्मा दे दिया, इसको c2 हमने बता दिया, c2 में जो लिखा है ना, उसको replace करना है ठीक है, starting, starting कहां से शुरू करनी है, replace करना ठीक है, तो अगर पहले character से ही करना है, तो 1 दे देंगे number of characters number of, number of, number, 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 underscore, cats का क्या मतलब है number of characters in old text that you want to replace ठीक है, जिसे आप replace करना चाते हैं, मैं तो अंदाजे से यहाँ पर 10 दे दिया और new text, new text बताना है आपको, कि जैसे कि c2 में जो लिखा है उसको आप किस से replace करना चाते हैं, ठीक है तो यहाँ पर हमने दे दिया यह देखिए ठीक है, और हम कुछ टाइप कर रहे हैं string, तो double quotes या single quotes में दे दे देंगे ठीक है ओके करते हैं यह देखिए तो हमने इसको cell दिया था शर्मा, और शर्मा को हमने convert कराया किस में, सिंग में यह चीज हमने कर दिया कि इस cell में जो भी कुछ लिखा है, उसको convert कर दो इसमें इस तरह से हम कर सकते हैं ठीक है, अगर हम इसी cell को select कर लेते, यह चीज करके देखते हैं replace, old text, किसको replace करना है C2 को ठीक है, starting position, हमें पहले से ही change करना है कितने characters, अंदाज़ हमने दे दिये, इसको 6 new text हमारा क्या है वो हमने दे दिया ओके किया यहाँ पर हमने replace करा है C2 को और हमने C2 ही select कर लिया इस वज़े से यहाँ पर यह error दे रहा है तो जब भी कोई आप गलती भी अगर कुछ कर देते हैं तो वो आपको वहीं की वहीं पता चल जाती है ठीक है तो जैसे यहाँ पर हमने यह sing लिखा था यह कैसे लिखा था कि हमने बताया C2 पहले character से शुरू करते वे हाना इसको replace कर दिया जाए sing से तो इस तरह से हम कर सकते हैं तो यह सारे text functions आपको काम में लेकर देखने हैं और एक बार आप practice करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि किस तरह से यह work करते हैं search function क्या करता है search के द्वारा हम एक text के अंदर दूसरे text को search कर सकते हैं ठीक है substitute एक function है substitute substitute में हम क्या कर सकते हैं कि एक text को दूसरे text से replace करने के लिए इसी तरह से trim, trim क्या करता है it removes all spaces from a text ठीक है single space के वल रहेगी words के बीच में उसके अलावा जहां कहीं भी extra spaces हैं उनको remove कर देगा अपर क्या करेगा अपर case में convert कर देगा ठीक है तो ये functions है जो की text के functions है अब हम चलते हैं date and time संबंदित functions पे तो इस date and time जो category है उसमें हमें सारे date और time संबंदित functions की list मिलेगी date, date value, day ठीक है hour, minute, month तो ये सारे function date and time related है ये देखिए ये पूरी list जो आ रही है तो यहाँ पर एक function है now now क्या करता है it returns the current date and time ठीक है ये हमें current date और time return करता है ये देखिए यहाँ पर मैंने click करा और date and time वाली category पर गए और यहाँ से हमने चुना now now और ok किया ये देखिए ये हमें दे रहा है 12, 2, 20, 20 और time भी दे रहा है ठीक है तो ये हमें now function ने return किया अब अगर जो भी इसने हमें return किया है माली जी उसमें से हमें date निकालनी है ठीक है तो हम उसके लिए अलग-लग functions हैं वो हम इस्तमाल कर सकते हैं जैसे अगर हमें time निकालना है वो हम select कर सकते हैं date value निकालनी है ठीक है जैसे कि कोई date को आपको convert करना है text में, ठीक है, तो वो आप date value function use कर सकते हैं, day function use कर सकते हैं, यह आपको क्या करेगा, यह देखिए, जैसे day function हम काम में लेकर देखते हैं, day function क्या करेगा, it returns the day of the month, a number from 1 to 31, day return करेगा, okay किया हमने, यह देखिए, यह output क्या आ रहा है, 2, तो day function क्या return करता है, day, 1 से लेकर 31 तक, 1, 2, 3, 4 जो dates होती है न, तो उसकी date क्या है मतलब, तो यह हमने इसको दिया था e2, e2 दिया हमने, e2 में लिखी वी है आज की date, तो इसने हमें return कर दिया, 2, 2, मरलब 1 से लेकर 31 तक, क्या day है, second day है, इस महीने का, तो यह 2 return कर दिया, इसने हमें, ठीक है, तो now function समझ में आगया, आपको now function क्या करता है, current date and time return करता है, इस date and time में से day निकाल सकते हैं, date निकाल सकते हैं, ठीक है, यह date function हम से माग रहा है, year, month और day, तो year, let's say हमने इसको दे दिया, 20, 20, month दे दिया हमने इसको, हमें number में देना है, हमने let's say month दे दिया, 11, और day दे दिया हमने 22, okay किया, यह देखिए, यह हमें ऐसे date बना कर दे देगा, अलग-अलग हमने year, month, date सब दे दिया, तो इसने हमको यहाँ पर एक date रिटन करी, और जब cell, हम किसी cell पर होते हैं, उस cell की property होती है कि उसके अंदर date है, number है, उसके अंदर कोई percentage है, decimal value है, यह कहलाता है हमारे cell का format, यह देखिए, जब हम format cells पर जाते हैं, right click करा हमने, और shortcut menu में से चुना format cell, तो देखिए, यह जो हमारा cell है, इसका format क्या आ रहा है, किस तरह का cell है, इसमें जो data है, वो date है, तो यहाँ पर date ही आ रहा है, अभी अगर मैं खुद से लिखती, कुछ भी 11, slash, 22, तो हो सकता है, वो इसको general ले लेता, simple string ले लेता, लेकिन यहाँ पर, क्योंकि हमने function काम में लिया date संबंदित, इसलिए इसक format cells का dialogue box है, इसमें यह आ रहा है number, यहाँ से हम बताते हैं, कि यह जो cell में data है, वो किस तरह का है, simple कोई number है, या कोई date है, या कोई time है, या कोई decimal value है, या simple string है, ठीक है, जैसे कि यह है, हमारा, इसमें क्या लिखा हुआ है, text लिखा हुआ है, अब इस पर right click करिए, और shortcut में स चुनिए format cell, यह देखिए, इसको यह general में ले रहा है, general एक category है, कि आपके cell में किस तरह का, जो cell आपने चुना है, उसमें किस तरह का data है, क्या वो number है, अगर यह number होता तो हम number दे देते, और decimal places बता देते हैं, कि हाँ इतनी आएंगी, okay करेंगे, अभी इसको आपने number store नही हो, तो यह सही नहीं है, ठीक है, तो cell का format जो है, वो बिकुल सही रखना है, अगर उसमें text है, तो उसको text रखिए, यह देखिए, text category भी है, तो इसको text की जैसे रख सकते हैं, okay कर देंगे, हाना, तो अगर कोई number है, जैसे कि अगर let's say मैंने लिखा 56, हाना, और यहाँ पे let's जैसे मैं लिखती हूँ, 56.78, एंटर किया, ठीक है, अब मुझे decimal के बाद एक ही दिखाना है, इसको number रखना है, या क्या रखना है, यह चीज हम format से बताते हैं, right click करके shortcut में से आप चुन सकते हैं, format से, या उपर options में से भी, अब यह इसको general ले रहा है, लेकिन यह general नहीं ह और number type का किस में decimal, अब जैसे मुझे decimal के बाद तीन digits दिखानी है, तो okay किया मैंने, तो यह तीन digits में आ गया, 56.780, अगर मैं दो decimal का रखती, तो decimal के बाद दो digits आती, तो इस तरह से हमें अपने data को define करना होता है, right, तो यह function हमने काम में लिया, date and time, हमें day return कराना है, इसी त हमने यह दे दिया, और यह हमें क्या return करेगा, कि R function, यानि घंटा, मतलग तो अभी 24 hours के format में ले रहा है, इसलिए यह direct 14, यानि दो बजे, दिन के दो बजे, इस तरह से यह अलग लग functions है, इनको आप जब date देते हैं, तो यह आपको return करते हैं, जैसे कि आपको minute निकालने है seconds निकालने हैं, इस तरह से यह return करते हैं, एक function है today, today क्या करेगा, it returns the current date, यह देखिए, यह date return करता है, today function, now function तो क्या करता है, date, time सब दे रहा है, today क्या करेगा केवल date देगा तो इस तरह से अलग-लग functions है weekday एक function है weekday यह आपको क्या return करेगा weekday बताएगा जैसे weekday दिया हना function काम में लिया हमने इसको दे दी यह date अब ok किया और यह हमें return कर रहा है for तो इस तरह से यह अलग-लग चीजों पर हमारा यह रहेगा Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday इस तरह से करते वे इसने हमें यह 4 रिटन किया है weekday का वो दिया है तो यह हमारे सारे अलग-लग date and time समधित function है ऐसे ही हमें year निकालना हो week का number निकालना हो working day कौन सा है यह निकालना हो यह सारी चीजे हम कर सकते है अगर हमारे cell में जो data है उसका format हम सही रखेंगे तो सही output मिलेगा जैसे हमने dates लिखी है एक date में से हम दूसरी date minus करते हैं तो हमें पता चलता है कि बीच में कितने दिनों का gap रहा अगर हम दो number minus करते हैं हमें अलग तरह से चीज मिलती है इसलिए अपने cell का format सही रखना है हमें कि इसमें date है कोई string है number है decimal number है किस तरह का है वो चीज करते वे हम काम करेंगे तो हमारा काम सही रहेगा तो आज हमने string और date संबंदित कुछ functions को cover करा तो आप इनको काम में लेकर देखिएगा प्रैक्टिस करेंगे तो यह functions आप काम में ले पाएंगे और फिर हमेशा के लिए आपको रहेगा कि हाँ इस पैट्रीड में इस तरह के function है और इन functions की मदद से हम यह यह काम कर सकते हैं चलिए बचो आज समय पूरा हो गया है आज के लिए बच इतना ही धन्यवाद